Hey guys, welcome to my YouTube channel Medical and Nurses Hub. मेरा नाम है कीर्ति। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे RMNCH plus A program. ये प्रोग्राम कब लॉन्च हुआ था, इसकी स्ट्रेटजी क्या है, इंटरवेंशन क्या है और साथ ही साथ इससे रिलेट करते हुए और कौन से प्रोग्राम है जो लॉन्च किए गए थे, वो सभी हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहें, क्योंकि जो CHO का एग्ज़ाम होगा आपका, उसमें प्रोग्राम से रिलेटेड आठ से दस क्वेश्चंस तक कभी कभी एग्ज़ाम में आ जाते हैं। तो ये बेसिक प्रोग्राम है, नेशनल लेवल पर लॉन्च किए गए थे। तो I hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर एंड तक बने रहें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स ज़रूर करें। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो है, जो टॉपिक है RMNCH plus A, CHO के साथ साथ जिनका HPSSB के लिए पेपर है, CRPF के लिए पेपर है, क्योंकि प्रोग्राम से रिलेट करते हुए क्वेश्चन आपको एग्जाम में आते हैं और एक Community Health Nursing का एक पार्ट ही हो जाएगा, वो लोग भी इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम देखेंगे RMNCH plus A program launch कब हुआ, फुल फॉर्म क्या है और इसके साथ और कौन से प्रोग्राम लॉन्च हुए, इसकी स्ट्रेटेजी क्या रखी गई, एम क्या रखे गए, वो सभी चीज़ें इस वीडियो में देखेंगे हम। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड है, कुछ वन लाइनर क्वेश्चन है, कुछ मैंने डायरेक्ट है जो एक्सप्लेन किया हुआ है कि मतलब क्या है। तो आप लोग जो भी लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करना ताकि जब भी वीडियो पब्लिश करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले और आप लोग वीडियोस को देख सकें। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि RMNCH plus A का फुल फॉर्म है क्या, क्योंकि कई बार ये एग्जाम में आ चुका है, स्पेशली CHO के पेपर में आता है। तो RMNCH plus A का फुल फॉर्म होता है reproductive, maternal, newborn, child and adolescent health. Adolescent health के लिए 2013 में ही इस प्रोग्राम में ऐड किया गया है। तो यदि आपके लिए क्वेश्चन आता है कि RMNCH plus A program कब लॉन्च हुआ, तो आपको मार्किंग करनी होगी 2013। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the RMNCH plus A program launched. तो मैंने जस्ट अभी बताया है कि RMNCH plus A, यहाँ पर प्लस ए जुड़ के आए तो आपके लिए क्या आंसर देना है, 2013। क्योंकि जो RCH programme आपने पढ़ा है उसी को मॉडिफाई करके है जो RMNCH plus A program को लाया गया है। जो RCH programme था रिप्रोडक्टिव एंड चाइल्ड हेल्थ, इसमें रिप्रोडक्टिव और चाइल्ड हेल्थ बस ऐड थी, जो 1997 में आया था, उन्नीस सौ संतानवे में। फिर इसकी दूसरी फेज आई अप्रैल 2005 में, अप्रैल 2005 में इसकी सेकेंड फेज आई RCH programme की। फिर इसके बाद दो हज़ार ते-, दो हज़ार तेरह में है जो इसकी थर्ड फेज आई, जिसमें RMNCH plus A है जो ऐड किया गया। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहा है RMNCH plus A program का, वो इस तरीके से रहा है कि उन्नीस सौ संतानवे में RCH की फर्स्ट फेज आई, 2005 में NRHM आ गया, फिर 2005 में ही RCH की जब फिर सेकेंड आई तो उसके बाद है जो इसमें और इसमें चेंजेस किए गए आरसीएच की फेज सेकेंड में। फिर 1992 में जो नेशनल चाइल्ड सर्वाइवल और सेफ मदरहुड प्रोग्राम आया, तो इन सभी प्रोग्राम्स को है जो कैलकुलेट करके इकट्ठा करके जो एक प्रोग्राम बनाया गया वो था RMNCH+A programme. तो यहाँ पर जनरली एग्जाम में क्वेश्चन ये आता है कि RMNCH+A programme में यहाँ पर प्लस ए का मतलब क्या है या फिर फुल फॉर्म क्या है, तो ये आपको याद रखना है कि इसका फुल फॉर्म क्या है। और यहाँ पर प्लस ए क्या है, एडोलेसेंट हेल्थ, इसको रिसेंट में ही 2013 में जोड़ा गया है। और यहाँ पर इसके ऑब्जेक्टिव क्या रखे गए हैं, तो इसके तीन थ्री मेन ऑब्जेक्ट रखे गए थे RMNCH+A programme के। फर्स्ट था कि reducing the total fertility rate, reducing the infant mortality rate and decrease the maternal mortality rate. तो मैटरनल डेथ को कम करना है, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को कम करना है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट को कम करना है, टोटल फर्टिलिटी रेट को भी कम करना है। तो इसके तीन मेन ऑब्जेक्ट रखे गए थे। और इसका फोर्थ ऑब्जेक्ट था कि जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी के लिए इम्प्रूव करना है, प्रमोट करना है कि इंस्टीट्यूशनल होम डिलीवरी के कंपैरिजन में इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी क्या रहेंगी, सेफ रहेंगी, तब तो हम मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को कम कर पाएंगे। और जो दाई हैं इन केस होम डिलीवरी करवाते हैं जो भी लोग, तो जो दाई होती हैं उनको थ्री मंथ की सर्टिफाइड ट्रेनिंग दी जाएगी, उनके पास थ्री मंथ की ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट होगा, वही दाई हैं जो होम डिलीवरी करवा सकती हैं। तो इस तरीके से इसके जो एम रखे गए थे, यहाँ पर इसका जो फुल फॉर्म है आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैटरनल जो मदर हैं उनकी हेल्थ के ऊपर ध्यान दिया जाना, न्यूबॉर्न बेबीज़ हैं, चाइल्ड हैं और एडोलेसेंट हेल्थ ग्रुप है, तेरह से उन्नीस साल तक की एज के ग्रुप है, उन सभी के ऊपर इस जो प्रोग्राम है RMNCH+A programme है उसमें फोकस किया गया है। तो यहाँ पर हम कुछ और प्रोग्राम भी देख लेते हैं क्योंकि ये भी आपको एग्जाम में आ सकते हैं कि कब लॉन्च हुए थे। 1950 में, 1950 में MCH service based programme आया था। 1952 में आया था national family planning programme. National family planning programme कब आया था? उन्नीस सौ बावन में। 1977 नेशनी नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम। दो प्रोग्राम यहाँ पे डिफरेंट है, आप कंफ्यूज मत होना। नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम आया था 1952 को, नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम आया था 1977 को, जो स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को बढ़ावा देने के लिए है जो फैमिली प्रोग्राम्स लॉन्च किए गए थे। फिर 1992 में आए थे, कई बार एग्जाम में आ चुका है, national child survival and safe motherhood programme CSSMP programme है जो कब आया था? 1992 में। फिर आरसीएच की फेज फर्स्ट आई थी, रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ की फर्स्ट फेज आई थी सन उन्नीस सौ संतानवे में, और 2005 में आया था आरसीएच की फेज सेकेंड। और नेशनल रूरल हेल्थ मिशन कब आया था? 2005 में। तो इस तरीके से आपको ये प्रोग्राम्स हैं जो याद रखने होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर third, The plus A in R M N C H plus A indicate, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि R M N C H plus A programme है, तो इसमें प्लस क्या इंडिकेट करता है। यहाँ पर ओनली प्लस पूछा है कि क्या इंडिकेट करता है, क्या जोड़ा गया है इस प्रोग्राम में एक्स्ट्रा। ऑप्शन है यहाँ पर continuum of care, adolescent is an important stage of life, prenatal examination, linkage between services provided for the adolescent stage. तो यहाँ पर जो आर एम एन सी एच में प्लस बाद में जोड़ा गया है, 2013 में जोड़ा गया है, तो यहाँ पर जो प्लस ए जोड़ा गया है तो इस प्लस का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि एडोलेसेंट है क्या है, इम्पोर्टेंट स्टेज है फुल लाइफ की। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा, B, adolescent is an important stage of life. Next है यहाँ पर community based intervention that address nutritional anaemia adolescent. तो ये भी इसी प्रोग्राम्स की जो स्ट्रेटेजी है वो मैं अभी आपको बाद में बताऊंगी। तो उन्हीं स्ट्रेटेजी स्ट्रेटजीज के तहत है जो न्यूट्रिशनल एनीमिया यदि एडोलेसेंट में होता है तो क्या कम्युनिटी बेस्ड इंटरवेंशन लिया जाएगा। ऑप्शन है यहाँ पर A W K, N Y K S, W I F S, D none of the above. यहाँ पर इसका आंसर होगा होगा W I F S, weekly iron folic acid supplements. तो जो एडोलेसेंट्स एज ग्रुप है, तेरह से उन्नीस साल तक के एज ग्रुप के बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं, उनमें एनीमिया को किस तरीके से प्रिवेंट किया जा सकता है, तो उसके लिए weekly iron folic acid supplement scheme भी स्टार्ट की गई थी इसी प्रोग्राम के तहत। तो उसमें क्या रखा गया था कि जो वीक में है जो iron folic acid supplements provide कर करवाना है, तो उसका डोज भी आपको याद रखना है कि कितना डोज दिया जाएगा डब्ल्यू आई एफ एस के तहत एडोलेसेंट एज ग्रुप में एनीमिया प्रिवेंट करने के लिए। 100 mg elemental iron and 500 mg folic acid. ये फिक्स्ड डे अप्रोच के तहत क्या करना था, 100 mg elemental iron provide कराना है और 500 mg कितना फॉलिक एसिड प्रोवाइड कराना है डब्ल्यू आई एफ ए के तहत, सॉरी डब्ल्यू आई एफ एस के तहत जो weekly iron folic acid supplement दिए जाने थे तो उसमें 100 एम जी एलिमेंटल आयरन और 500 mg फॉलिक एसिड है जो प्रोवाइड करवाया जाना था फिक्स्ड डेज के अप्रोच में। और यहाँ पर जो अदर वर्ड है एन वाई के एस, ये भी आपको एग्जाम में आ सकता है। तो इसका फुल फॉर्म क्या है, नेहरू युवा केंद्र संगठन। तो नेहरू युवा केंद्र संगठन कब लॉन्च किया गया था, 1972 में, 1972 में। नेक्स्ट है यहाँ पर ये प्रोग्राम कई बार एग्जाम में आ चुका है CHO में, स्पेशली जो राजस्थान का पेपर स्टाफ नर्स के लिए हुआ था उसमें आया था ये। एक और आता है मिशन इंद्रधनुष। तो इस तरीके के छोटे छोटे प्रोग्राम है नेशनल लेवल पर लॉन्च किए गए थे, वो आप लोग जरूर याद रखना। तो आर के एस के है जो कब लॉन्च किया गया था, राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम, ये लॉन्च हुआ था सात जनवरी 2014 को। सात जनवरी 2014 को ये जो प्रोग्राम लॉन्च किया गया था, ministry of health and family welfare ने प्रोग्राम लॉन्च किया था। जो एडोलेसेंट एज ग्रुप है दस से उन्नीस साल तक के एज ग्रुप के लोग हैं, जिसमें इनका टारगेट ग्रुप क्या रखा गया था, दस से उन्नीस साल तक की एज के लोग रखे गए थे राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत। तो इसमें इन्होंने टारगेट रखा था कि nutritional, reproductive health and substance abuse और जो अदर इशूज़ हैं किशोर को लेके, जो एडोलेसेंट एज ग्रुप को लेके, उनको सॉल्व किया जाए इस प्रोग्राम के तहत। तो आपको आर के एस के प्रोग्राम लॉन्च कब हुआ, इसके जो बेनिफिशियर्स एज ग्रुप हैं वो क्या हैं, दस से उन्नीस साल तक की एज ग्रुप के एडोलेसेंट, और यहाँ पर इसका लोगो कि और इसके एम क्या रखे गए थे, तो इसका एम था improve the nutrition, enhance mental health और प्रिवेंट द सब्सटेंस मिसयूज। तो इन तीन चीज़ों को है जो प्रमोट किया गया था इस प्रोग्राम के तहत, राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम। नेक्स्ट आया था what is the meaning of continuum of care, जो अभी हमने अभी सेकंड क्वेश्चन में पढ़ा था प्लस ए वाले क्वेश्चन में। तो कंटिन्यूम ऑफ केयर का मतलब क्या है, जो R M N C H programme है उसमें कंटिन्यूम ऑफ केयर वर्ड कई बार यूज किया जाएगा आपको। तो कंटिन्यूम ऑफ केयर का मतलब होता है reproductive, maternal, newborn and child health. तो क्या है इसका मतलब, reproductive, maternal, newborn and child health. यदि प्लस ए ऐड होता है तो वहाँ पर एडोलेसेंट एज ग्रुप आ जाएगा, बट यहाँ पर ओनली कंटिन्यूम ऑफ केयर पूछा है तो आपको आर एम एन सी एच का फुल फॉर्म याद रखना होगा। Reproductive, maternal, newborn and child health care क्या है, कंटिन्यूम ऑफ केयर। एक इंटीग्रेटेड सर्विसेज है जो मदर चिल्ड्रन के लिए फ्रॉम प्री प्रेगनेंसी से लेकर डिलीवरी तक, पोस्टनेटल पीरियड और चाइल्डहुड तक प्रोवाइड करवाई जाती है। कंटिन्यूम ऑफ केयर का मतलब यहाँ पर R M N C H है, प्लस ए ऐड होता है मतलब वहाँ पर एडोलेसेंट हेल्थ को भी ऐड किया गया है। और यहाँ पर फाइव पिलर स्ट्रेटजीज रखी गई थी, ये भी आपको याद रखनी है। आर एम एन सी एच में हो सकता है आपको एग्जाम में direct R M N C H plus A ना दिया जाए, इस तरीके से इमेज दे दी जाए कि जो फाइव पिलर स्ट्रेटजीज है, या फिर इस तरीके का लोगो इमेज दे दी जाए, पूछा जाए कि है क्या। तो ये R M N C H plus A programme की स्ट्रेटजीज हैं, फाइव पिलर स्ट्रेटजीज हैं, जिसमें reproductive, maternal, neonatal and child plus adolescent health के लिए क्या किया गया है, इनिशिएट किया गया है। इसके एम भी रखे गए थे कि इसके जो एम क्या थे, continuum of service, constant innovation and routine monitoring. Plus इसके आर एम एन सी एच के इंटरवेंशन आपको एग्जाम में आ सकते हैं कि जो reproductive, maternal, neonatal, child and adolescent health है उसके क्या इंटरवेंशन है। कि हमने ये तो पढ़ लिया कि इसका फुल फॉर्म क्या है, किन किन को इसकी जो बेनिफिशियल ग्रुप रहेंगे वो कौन रहेंगे, बट हमें ये भी पता होना चाहिए कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ में क्या इंटरवेंशन लिए जाएंगे, क्या है जो प्लानिंग की जाएगी। तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ में जो पॉइंट आपको याद रखना है वो होंगे स्पेसिंग मेथड, Interval IUCD, HDC and ESB, PT के जो निश्चय किट्स आती है, स्टरलाइजेशन सर्विसेज। तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ में आपको इतने पाँच पॉइंट याद रखने हैं। दूसरा है मैटरनल हेल्थ। तो मैटरनल हेल्थ में आपके लिए highly trained HR, review maternal and infant death, identify low institutional deliveries area और एएनएम जो किस तरीके से डोमिसिलरी सर्विसेज प्रोवाइड कराती है वो पता होना चाहिए। न्यूबॉर्न हेल्थ को आप किस तरीके से फोकस कर सकते हैं, तो यहाँ पर exclusive breast feeding, essential newborn care और जो स्पेशल न्यूबॉर्न केयर यूनिट्स हैं, जेंटामाइसिन एएनएम के थ्रू दी जाती हैं, सभी चीज़ें न्यूबॉर्न हेल्थ केयर में आती हैं। और आप लोग एक बार RMNCH+A programme को डिटेल में ज़रूर पढ़ लेना, स्पेशली इसके इंटरवेंशन, क्योंकि यहाँ पर यदि मैं पूरे intervention topic point wise point आपको बताऊंगी तो बहुत ज़्यादा जो वीडियो है बहुत लेंथी हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर आपके लिए शॉर्ट में जो आपको पॉइंट्स याद रखने हैं वो बस बताए हैं। और चाइल्ड हेल्थ में बच्चों के लिए न्यूट्रिशन, डायरिया, इम्यूनाइजेशन और RBSK ये प्रोग्राम्स के तहत क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी वो पता होना चाहिए। एडोलेसेंट हेल्थ में टीनेज प्रेगनेंसी है जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इसमें, मेंस्ट्रुअल हाइजीन और साथ ही साथ जो RMNCH programme है इसी के तहत एक प्रोग्राम और लॉन्च किया गया था, वो मैं अभी आपको बताऊंगी। तो उसमें जो सैनिटरी पैड लॉन्च किए गए थे वो कई बार आपको एग्जाम में आ सकता है। देखिए यहाँ पर फ्री डेज इस तरीके से हो सकता है आपको लोगो दे दिया जाए, इमेज दे दी जाए, पूछा जाए कि ये किसका सिंबल है। तो ऑप्शन है यहाँ पर मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम, जननी सुरक्षा योजना JSY, Sabla scheme या फिर किशोरी शक्ति योजना। तो ये आपको छोटी छोटी योजनाएं प्रोग्राम है एग्जाम में आ सकते हैं। तो ये फ्री डेज जो मेंस्ट्रुअल सैनिटरी नैपकिन है कब लॉन्च की गई थी? ये लॉन्च की गई थी मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम के तहत इनको लॉन्च किया गया था। Ministry of women and child development ने जो फ्री डेज पैड है लॉन्च किए थे मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम के लिए। और यहाँ पर कई बार एग्जाम में जननी सुरक्षा योजना प्रोग्राम भी आपको पूछा जाता है। जनरली इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा जाता है, JSY लिख दिया जाता है, पूछा जाता है कि इसका फुल फॉर्म क्या है। और यहाँ पर Sabla scheme है जो एक अप्रैल 2011 को लॉन्च की गई थी, Rajiv Gandhi scheme for empowerment of adolescent girl. Girls empowerment को बढ़ावा देने के लिए Sabla scheme लॉन्च की गई थी एक अप्रैल 2011 को। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लिया गया एक इनिशिएटिव था। सबला का मतलब होता है यहाँ पर एम्पावरमेंट है जो नारी सशक्तिकरण को बढ़ावा देना। और बहुत सारी स्कीम है गाइस, मैंने यहाँ पर छोटे छोटे पॉइंट्स में दिया हुआ है आपको जो मेंस्ट्रुअल हाइजीन को लेके लॉन्च की गई थी ministry of health and family welfare programme के थ्रू। तो इसमें बेनिफिशियर्स ग्रुप रखे गए थे दस से उन्नीस साल तक की एज के ग्रुप।
एक आई थी सबला प्रोग्राम जिसमें फोकस किया गया था nutritional health, hygiene, reproductive and sexual health को। दूसरी आई थी national rural livelihood mission of the ministry of rural development, इसमें सेल्फ हेल्प ग्रुप और स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्रमोट किया गया था ताकि वो सैनिटरी पैड का प्रोडक्शन कर सकें। इसमें से एक और जो स्कीम है इम्पोर्टेंट वो आई थी मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम है जो, जिसमें फ्री डेज जो पैड यहाँ पर जो इमेज दी हुई है फ्री डेज पैड को लॉन्च किया गया था। इस जो स्कीम के तहत है कितनी गर्ल्स के लिए बेनिफिट मिला था, 27.2 मिलियन गर्ल्स के लिए 134 कंट्री में जो मेंस्ट्रुअल हाइजीन को लेके ऑर्गेनाइजेशंस रखे गए थे 2018 में 310 ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने 27.2 मिलियन गर्ल्स के लिए बेनिफिट मिला था इसका। और जो हर साल मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे भी आपको एग्जाम में आ सकता है, तो ये कब लॉन्च सॉरी कब हम जो हर साल मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे सेलिब्रेट करते हैं, तो हम सेलिब्रेट करते हैं मई 28 को। अवेयरनेस के तौर पर मई 28 को हम मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं। तो ये मेंस्ट्रुअल हाइजीन को लेके जितने भी स्कीम लॉन्च की गई थी और स्पेशली जब आप CHO का पेपर देने जा रहे हो तो आपके लिए जो छोटी छोटी स्कीम लॉन्च की गई है वो सभी याद रखना है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहे एग्जाम में। लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में लिखना कि नेक्स्ट हम कौन सा प्रोग्राम पढ़ें। Thank you, bye bye.